नमस्कार तो आइए अपनी UPSC की तैयारी के लिए आज 6 जनवरी का इतिहास जान लेते हैं। 6 जनवरी अठारह में भारतेंदु हरिश्चंद्र का निधन हुआ। उन्हें आधुनिक हिंदी साहित्य का पितामह कहा जाता है। उनका वास्तविक नाम हरिश्चंद्र था। भारतेंदु की उपाधि से उन्हें सम्मानित किया गया। हिंदी साहित्य में आधुनिक काल का प्रारंभ भारतेंदु हरिश्चंद्र से माना जाता है। वे भारतीय नवजागरण के अग्रदूत रहे, जिन्होंने देश की गरीबी, पराधीनता, शासकों के अमानवीय शोषण के चित्रण को ही अपने साहित्य का लक्ष्य बनाया। वे एक लेखक, कवि, संपादक, निबंधकार और कुशल वक्ता थे। भारतेंदु जी ने मात्र चौंतीस वर्ष की अल्पायु में ही विशाल साहित्य की रचना की। दूसरी घटना है 6 जनवरी वर्ष उन्नीस सौ उनचास में नायब सूबेदार बाना सिंह का जन्म जम्मू और कश्मीर के काघाल गाँव में हुआ। मानद कैप्टन बाना सिंह भारत के सर्वोच्च सैनिक सम्मान परमवीर चक्र से सम्मानित भूतपूर्व सैनिक हैं। सियाचिन ग्लेशियर को पाकिस्तान के कब्जे से मुक्त कराने के अभियान में सिंह ने अप्रतिम शौर्य का प्रदर्शन किया। उनकी वीरता को याद रखने के लिए सियाचिन में जिस चौकी को बाना सिंह द्वारा फतेह किया गया, उसका नाम बाना पोस्ट रखा गया। परमवीर चक्र से सम्मानित होने के समय बाना सिंह नायब सूबेदार के पद पर थे, जो बाद में सूबेदार, सूबेदार मेजर और मानद कैप्टन बने। तीसरी घटना है, आज ही के दिन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी की हत्या में शामिल सतवंत सिंह और केहर सिंह को फांसी पर लटकाया गया था। धन्यवाद।